आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Gk Classes 1972 और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं Rpsc latest news. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले दोस्तों, Rpsc के द्वारा ground water department technical assistant भर्ती 2022 के इंटरव्यू लेटर जारी कर दिए गए हैं। अभ्यर्थी Rpsc की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के अपने roll number, date of birth और कैप्चा फिलअप करके अपने इंटरव्यू लेटर डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अब करते हैं इस वीडियो की शुरुआत। ये आप देख सकते हैं आयोग की नई पहल, अब जिस माह में परीक्षा उसी माह में जारी किया जा सकता है रिजल्ट। दोस्तों, Rpsc की ऐसी कोई एग्ज़ाम नहीं है कि जिस महीने में ही एग्ज़ाम हुई हो और उसका उसी महीने के अंदर रिजल्ट जो है वो जारी हो गया हो, अपवाद छोड़ करके। जनरली हर एग्ज़ाम का जो रिजल्ट है वो लेट ही जारी होता है और उसकी वजह से अभ्यर्थी काफ़ी मानसिक रूप से परेशान होते हैं। तो अब Rpsc एक नई पहल करने जा रही है कि अब जिस माह के अंदर एग्ज़ाम होगी उसी माह के अंदर उसका रिजल्ट जारी किया जाएगा। देखिए, अभी तक कई महीने तक परिणाम जारी न होने से अभ्यर्थी होते थे परेशान। तो ये अभ्यर्थियों को राहत प्रदान करने वाली न्यूज़ है। पूरी न्यूज़ आप विस्तार के साथ में देखिए। अभी तक Rpsc द्वारा आयोजित की जाने वाली विभिन्न भर्ती परीक्षाओं के परिणाम के लिए अभ्यर्थियों को कई महीने तक इंतजार करना पड़ता है। इससे उन्हें परेशानी तो होती ही है, साथ ही भर्ती पूरी होने में भी देरी होती है। इस तरह की परेशानियों को दूर करने के लिए आयोग अब एक नई पहल करने जा रहा है। अब परीक्षाओं के परिणाम सेम माह में जारी करने की कोशिश की जाएगी। तो ये काफ़ी गुड न्यूज़ है कि अब जो भी एग्ज़ाम जिस महीने के अंदर आयोजित की जाएगी, Rpsc की ये कोशिश रहेगी कि उस एग्ज़ाम का रिजल्ट उसी माह के अंदर जारी किया जाए। ठीक है, इसके बाद देख सकते हैं आयोग अलग-अलग महीनों में विभिन्न विभागों के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए परीक्षाओं के आयोजन करता है। आंसर की पर आपत्तियों के निस्तारण और अन्य कारणों के चलते परिणाम समय पर जारी नहीं हो पाते। परिणामों के एनालिसिस में ऐसे भी मामले सामने आए हैं जब परीक्षा के एक साल बाद परिणाम आया है। तो अभ्यर्थियों को काफ़ी मानसिक परेशानी का सामना करना पड़ता है। एग्जाम कब होती है उसका रिजल्ट छः छः महीने तक, एक एक साल तक नहीं आ पाता है। उसकी वजह से अभ्यर्थी मानसिक रूप से परेशान रहते हैं और अन्य किसी एग्जाम की भी एकाग्रचित होकर के तैयारी नहीं कर पाते हैं। तो Rpsc की इन विभिन्न भर्ती परीक्षाओं के रिजल्ट्स में देरी के जो मुख्य कारण बताए जा रहे हैं वो देखिए, ये हैं देरी के प्रमुख कारण। आंसर की के निस्तारण में समय लगना, कई बार एक्सपर्ट समय पर नहीं मिलना, लगातार भर्ती परीक्षाओं के आयोजन के चलते देरी होना, भर्ती परीक्षा प्रकरण के कोर्ट में जाने से देरी होना। तो ये कुछ प्रमुख कारण हैं जिनकी वजह से जो है Rpsc के रिजल्ट्स जो है वो लेट होते हैं। तो ये आपके सामने कुछ एग्जाम्स के आंकड़े भी दिए हुए हैं जिनके आधार पे आप देख सकते हैं कि ये एग्जाम्स जो है किस महीने के अंदर आयोजित हुई थी और इनके रिजल्ट जो है वो किस महीने के अंदर Rpsc के द्वारा जारी किए गए थे। ये पूरी डिटेल आपके सामने है, आप इसको विस्तार से देख भी सकते हैं। ठीक है, अब आपके सामने एक दूसरी गुड न्यूज़ जो है वो देख सकते हैं आप, जेएलओ का आ सकता है रिजल्ट। आयोग जूनियर लीगल ऑफिसर पदों के लिए चार व पाँच नवंबर को हुई भर्ती परीक्षा का परिणाम इसी महीने में जारी कर सकता है। आयोग ने अभ्यर्थियों की ओएमआर सीट स्कैन करा ली है। आपत्तियों के निस्तारण की प्रक्रिया जारी है। इनके निस्तारण निस्तारित होते ही परिणाम जारी किया जाएगा। 140 पदों पर भर्ती के लिए ये प्रक्रिया जारी है। तो ये जेएलओ की जो भर्ती परीक्षा आयोजित कराई गई थी इसी महीने के अंदर आयोजित हुई थी और Rpsc का ये प्रयास है कि इसी महीने के अंदर जो है इसका रिजल्ट जारी कर दिया जाए। तो लगभग इस महीने के अंदर कभी भी इसका रिजल्ट जो है वो Rpsc के द्वारा जारी किया जा सकता है। ये देखिए, मई में हुई परीक्षाओं के परिणाम अब तक नहीं आए। ठीक है, आयोग ने ईओ एंड आरओ भर्ती परीक्षा का आयोजन 14 मई 2023 को किया था। 21 मई को एईएन सिविल की परीक्षा ली थी। इन दोनों के रिजल्ट्स छः माह बाद भी जारी नहीं किए गए हैं। वहीं आयोग ने एसआई भर्ती परीक्षा 2021 का आयोजन 13 से 15 सितंबर 2021 को किया। इसका परिणाम तीन महीने में घोषित किया गया है। तो ये रिजल्ट्स की जो लेट लतीफ़ी है इससे जल्दी ही छुटकारा मिलेगा। उम्मीद करते हैं कि Rpsc की ये जो नई पहल है ये रियल में साकार हो सकेगी और Rpsc जिस माह के अंदर एग्जाम कंडक्ट कराएगी उसी माह के अंदर उसका रिजल्ट भी जारी करेगी। इसी उम्मीद के साथ में वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और आपसे लेते हैं विदा। ठीक है, जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।